हेलो स्टूडेंट, नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सभी? बच्चों, आज हम बहुत ही अच्छे टॉपिक पे चर्चा करेंगे बेटा। आज कक्षा नौवीं कृषि ट्रेड सोलेनेसी क्रॉप कल्टीवेशन की ब्लूप्रिंट की चर्चा करेंगे हम। तो बच्चों, आज हम ब्लूप्रिंट के आधारित कैसे पढ़ाई करें, है ना। जैसा कि आप जानते हो, वार्षिक परीक्षा आ चुकी है, कम से कम 20 से 25 दिन में आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, है ना। तो बच्चों, कैसे आप ये अंतिम समय में कैसे आपको पढ़ाई करना होगा, एक अच्छे तरीके से आपको सोचना है, ठीक है। तो किस पार्ट से कितना आपको पढ़ना है ये आप ध्यानपूर्वक समझना है बेटा, है ना, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले पार्ट ए रोजगार कौशल, ठीक है। रोजगार कौशल की जो बुक है बच्चों, उसके बारे में हम बात करेंगे आज कि हमको कितनी पढ़ाई वहाँ से करना है बेटा। तो पहली जो रोजगार कौशल की इकाई है संचार कौशल, है ना। संचार कौशल में क्या होगा बच्चों कि संचार कौशल में आपको सात नंबर के क्वेश्चन, मतलब सात नंबर का आवंटित अंक है, ठीक है। तो उसमें वास्तुनिष्ठ आपको दो आने हैं, देख पा रहे हो आप, और पाँच अंक का एक क्वेश्चन आना है, ठीक है। तो आप पाँच अंक के क्वेश्चन यानी बड़े क्वेश्चनों में थोड़ा ध्यान ज़्यादा दें और ऑब्जेक्टिव पूरे पढ़ लेंगे उसके, क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्टिव आ सकता है ना। इसके बाद में जो सेकंड इकाई है आपकी स्व प्रबंधन कौशल, है ना। तो स्व प्रबंधन कौशल में बच्चों क्या होगा कि स्व प्रबंधन कौशल में आपको एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं आ रहे हैं, ध्यान दे रहे हो आप, एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं आ रहा है, मतलब ऑब्जेक्टिव आपको नहीं पढ़ना है। और तीन अंक में आपको एक क्वेश्चन यहाँ से देखने मिलेगा, मतलब कि आप छोटे क्वेश्चनों में विशेष ध्यान देंगे यहाँ पे, है ना। जो आईएमपी लग रहे हैं, जो छोटे क्वेश्चन हैं, उन पे विशेष ध्यान देना है आपको, ठीक है। उसके बाद में आगे बढ़ा लेते हैं थोड़ा। उसके बाद में देखिए बच्चों आप इकाई तीन, है ना। इकाई तीन में क्या होगा आपको सूचना और संचार प्रौद्योगिकी कौशल। इकाई तीन में आपको सात नंबर आवंटित है, तो आपको दो प्रश्न वास्तुनिष्ठ से आने हैं, है ना, और एक प्रश्न आपको पाँच नंबर का आना है। तो बच्चों इन तीनों में आपको विशेष ध्यान देना होगा, है ना। उसके बाद में इकाई चार, इकाई चार देख लेते हैं। इकाई चार में आपको क्या होगा कि एक पाँच नंबर का ही क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो आप वास्तुनिष्ठ ज़्यादा ध्यान ना दें इस इकाई में और बड़े क्वेश्चनों को, आईएमपी क्वेश्चनों को थोड़ा रटते रहें, ठीक है। इसके बाद सबसे लास्ट इकाई आपकी हरित कौशल, है ना। हरित कौशल में आपको क्या आने वाला है, हरित कौशल में तीन अंक आवंटित हैं, तो तीन अंक में आपको एक क्वेश्चन आने वाला है तीन अंक का, जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन हम उसको कह सकते हैं बच्चों, है ना। तो आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन में थोड़ा विशेष ध्यान देना होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जो अपनी सेकंड बुक है, अपनी बागवानी की जो बुक है, सोलेनेसी क्रॉप कल्टीवेशन की जो बुक है बच्चों, उस बुक में आपको फर्स्ट इकाई में बागवानी का परिचय, इस इकाई में आपको पंद्रह नंबर का आवंटित नंबर है। इन नंबर में आपको चार वास्तुनिष्ठ देखने मिलेंगे, मतलब कि सही विकल्प, खालिस्तान, सही जोड़ी में आपको विशेष ध्यान देना है। पहले, पहली इकाई में जो मैं बता रहा हूँ ये ध्यानपूर्वक सुनो और अपनी बुक में लिख लो, है ना। और ये मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा अपने ग्रुप में, है ना।
तो आपको तीन नंबर के दो क्वेश्चन देखने मिलेंगे और चार तो ऑब्जेक्टिव देखने मिलेंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव तो पूरे रट लीजिए और लघु उत्तरीय प्रश्नों पर विशेष ध्यान दीजिए और पाँच अंक का एक क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने मिलेगा, है ना। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं इकाई दो। इकाई दो में, इकाई दो में आपको, इकाई दो सॉरी, इकाई दो बीज का चयन। इकाई दो में आपको चौदह नंबर आवंटित है। चौदह नंबर में आपको ऑब्जेक्टिव चार ऑब्जेक्टिव देखने मिलेंगे, है ना। इसके बाद में आपको तीन नंबर का एक क्वेश्चन देखने मिलेगा और एक सात नंबर का क्वेश्चन देखने मिलेगा, ठीक है। देख पा रहे हो कितनी महत्वपूर्ण इकाई है ये दो इकाई, है ना। तो ये दो इकाई में आप विशेष ध्यान देंगे। चौदह नंबर आवंटित है बड़े क्वेश्चनों में, छोटे क्वेश्चनों में और वास्तुनिष्ठ प्रश्न, मतलब ये दो इकाई पूरी की पूरी बहुत ही मोस्ट आईएमपी आपके लिए, है ना। इसके बाद में देख पा रहे हो आप इकाई तीन। इकाई तीन में ध्यान देना आप सोलेनेसी परिवार की फसल में खेत की तैयारी और रोपाई। इसमें पंद्रह अंक आवंटित है, एक अंक का ऑब्जेक्टिव आएगा आपको और दो सात सात नंबर के दो प्रश्न आएंगे आपको। मतलब कि तीन इकाई के पूरे बड़े प्रश्नों में विशेष ध्यान देना होगा आपको, है ना। बड़े प्रश्न पूरे आप याद कर लीजिए। और देखिए ज़रा, बहुत ही आईएमपी इकाई और बहुत नंबरों के साथ में आई इकाई चार। इकाई चार सब्जी की फसल में मिट्टी के पोषण, पोषक तत्व का प्रबंधन। पोषक तत्व जानते हो ना, पोषक तत्व सत्रह पोषक तत्व आवश्यकता मिट्टी को होती है पौधे की ग्रोथ करने के लिए, है ना। तो इक्कीस नंबर का तो भैया यहीं से आना है आपको, चार ऑब्जेक्टिव आ जाएंगे आपको, पाँच नंबर के दो क्वेश्चन आ जाएंगे, सात नंबर का एक क्वेश्चन आ जाएगा। देखिए ज़रा कितनी सारी चीज़ आ रही है, मतलब चार इकाई को आप बहुत ध्यानपूर्वक रट लेंगे, ठीक है, बहुत ही अच्छे से रट लेंगे। इसके बाद में आखिरी की आपकी चौथी इकाई देख लिए, पांचवी इकाई आखिरी की देखते हैं आप। पांचवी इकाई में आपको दस नंबर का आएगा, तीन ऑब्जेक्टिव आएंगे और एक सात नंबर का क्वेश्चन आपको देखने मिलेगा सबसे लास्ट में। तो देखिए ज़रा, आपको ब्लूप्रिंट के आधारित ये जानकारी हो चुकी है कि आपको कितना और कैसे पढ़ना है। बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है बच्चों, आपको बहुत कम पढ़ना है, ब्लूप्रिंट के आधारित ही पढ़ना है, ठीक है। और बच्चों आप हमारे चैनल को देख रहे हैं परंतु आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो इससे हमारे इतनी मेहनत का हमें फल नहीं मिल रहा है, <laughs> है ना। तो इसलिए आपको क्या करना है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और एक लाइक ज़रूर करना है, ठीक है बच्चों। धन्यवाद, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।